जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका मेरा YouTube channel Kishan global studies पर। तो साथियों, शब्द विचार हम लोग पढ़ रहे थे, उसमें कुछ क्लास हुआ था और आज अंतिम क्लास होगा शब्द विचार का, ठीक है साथियों। कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रह गया था तो आज अंतिम क्लास होगा, खत्म हो जाएगा, उसके बाद आगे नेक्स्ट चैप्टर की ओर बढ़ेंगे। तो देखिए जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कुछ बच गया था, तो पहला क्वेश्चन क्या है उसको देखते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, जोड़ का उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द है। जोड़ जो है उसका विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? ऑप्शन ए है गुण, ऑप्शन बी है भाग, ऑप्शन सी है घटाव, ऑप्शन डी है बाकी। तो जोड़ का जो विपरीतार्थक शब्द होगा साथियों वो घटाव हो जाएगा, सी नंबर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है साथियों। और वीडियो अंत तक देखिए, वीडियो को अंत तक देखिए, ठीक है साथियों। और दोस्तों को शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ठीक है। और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। इसका टेलीग्राम में आपको टोटल पीडीएफ मिल जाएगा, जितना भी क्लास हुआ है। आप डिस्क्रिप्शन में जाइए, टेलीग्राम का लिंक क्लिक कीजिए, आपको टोटल पीडीएफ मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तृष्णा का उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द है। तृष्णा जो है उसका विपरीत उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? ऑप्शन ए है वितृष्णा, ऑप्शन बी है निष्प्रिय, ऑप्शन सी है संतुष्टि, ऑप्शन डी है विपरीत वितृप्त। तो साथियों इसका जो तृष्णा का उपयुक्त शब्द होगा साथियों विपरीतार्थक, वो हो जाएगा ए नंबर वितृष्णा, A number correct. Next question है, निषिद्ध। निषिद्ध का सर्वथा सर्वथा उपयुक्त विपरीतार्थक शब्द है। ऑप्शन ए है निश्चित, ऑप्शन बी है विहित, ऑप्शन डी है उचित, ऑप्शन डी है निर्मित। तो साथियों बी नंबर जो है वो करेक्ट हो जाएगा, विहित, बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूगोल का विपरीतार्थक शब्द है। ऑप्शन ए है इतिहास, ऑप्शन बी है अंतरिक्ष, ऑप्शन सी है ध्रुव गोल, ऑप्शन डी है खगोल। तो साथियों भूगोल का जो विपरीतार्थक शब्द है साथियों डी नंबर खगोल हो जाएगा, डी करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सहयोगी। सहयोगी का सर्वतार्थक शब्द विपरीतार्थक शब्द है। तो इसका ऑप्शन ए है प्रतियोगी, ऑप्शन बी है प्रतिद्वंदी, ऑप्शन सी है प्रतिरोधी, ऑप्शन डी है प्रतिकूल। तो साथियों सहयोगी का जो सर्व सर्वथा उपयुक्त विपरीतार्थक जो शब्द होगा वो ए नंबर हो जाएगा प्रतियोगी, ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, द्विज शब्द का अर्थ है। ऑप्शन ए है ब्राह्मण, ऑप्शन बी है दांत, ऑप्शन सी है पक्षी, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। द्विज शब्द का जो अर्थ होगा वो हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, रज्जु शब्द का हिंदी में अर्थ है। रज्जु शब्द का हिंदी में अर्थ है तो क्या है? ऑप्शन ए है मछली, ऑप्शन बी है मेढक, ऑप्शन सी है रस्सी, ऑप्शन सी है घोड़ा। तो रज्जु शब्द का जो हिंदी में अर्थ है वो है रस्सी, सी नंबर जो है वो करेक्ट आंसर है, ठीक है साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निशीथ। निशीथ का उपयुक्त अर्थ है। ऑप्शन ए है अर्धरात्रि का समय, ऑप्शन बी है संध्या का समय, ऑप्शन डी है प्रातः का समय, ऑप्शन ऑप्शन सी है प्रातः का समय, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो साथियों निशीथ का उपयुक्त शब्द उपयुक्त अर्थ है साथियों ए नंबर अर्धरात्रि का समय, ए जो है वो करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, आकृति शब्द का सम भिन्नार्थक शब्द है। आकृति का शब्द सम भिन्नार्थक शब्द है। ऑप्शन ए है बनावट, ऑप्शन बी है वस्त्र, ऑप्शन सी है चित्र, ऑप्शन डी है समरूप। तो आकृति शब्द का जो समभिन्नार्थक शब्द है साथियों वो सी है जो करेक्ट है, चित्र सी नंबर करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन अनेकार्थक शब्द में, अनेकार्थक शब्द की श्रेणी में नहीं आता है? ऑप्शन ए है अंबर, ऑप्शन बी है वस्त्र, ऑप्शन सी है आकाश, ऑप्शन डी है किरण। तो साथियों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा किरण, डी नंबर जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, कौन अनेकार्थक श्रेणी का नहीं है? ऑप्शन ए है मधु, ऑप्शन बी है दूध, ऑप्शन सी है शहद, ऑप्शन डी है शराब। तो साथियों कौन अनेकार्थक शब्द का सही नहीं है? तो बी नंबर जो है वो करेक्ट हो जाएगा, दूध, बी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है साथियों, निम्नलिखित, निम्नलिखित में से कौन गैर अनेकार्थक श्रेणी का शब्द है? ऑप्शन ए है इंद्र, ऑप्शन बी है सिंह, ऑप्शन सी है ब्राह्मण, ऑप्शन डी है सूर्य। तो साथियों अनेकार्थक श्रेणी का जो शब्द है कौन है? सी ब्राह्मण, सी नंबर जो है वो करेक्ट है। नेक्स्ट है साथियों, अनेकार्थक शब्द की श्रेणी में ना आने वाले का नाम बताइए। ऑप्शन ए है सजा, ऑप्शन बी है बल, ऑप्शन सी है शक्ति, ऑप्शन डी है सेना। तो ऑप्शन ए जो है साथियों सजा, ए नंबर जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, निम्न में से कौन एकार्थक शब्द की श्रेणी में आता है? ऑप्शन ए है तात, ऑप्शन बी है पूज्य, ऑप्शन सी है पिता, ऑप्शन डी है माती। माती, तो डी जो है वो साथियों करेक्ट हो जाएगा, माती डी करेक्ट है। नेक्स्ट है साथियों, अनुरोध आग्रह शब्द युग में, युग्म में अनुरोध का अर्थ होता है। ऑप्शन ए अर्थ होता है साथियों तो विनय पूर्वक, विनय पूर्वक याचना करना तो आग्रह का आशय होगा। ऑप्शन ए है अधिकार भावना से अद्भुत याचना, ऑप्शन बी है अधिकार भावना से सहृदय याचना करना, ऑप्शन सी है अधिकार भावना से स्वीकार करना, ऑप्शन डी है अधिकार भावना की कदापि अपेक्षा ना करना। तो साथियों इसका करेक्ट हो जाएगा डी नंबर आंसर, अधिकार भावना की कदापि अपेक्षा ना करना, डी नंबर जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है साथियों, द्विज, द्विज के अनेकार्थी शब्द, द्विज के अनेकार्थी शब्द में से निम्न में से कौन सा एक शब्द नहीं आता है? ऑप्शन ए है ब्राह्मण, ऑप्शन बी है पक्षी, ऑप्शन सी है दांत, ऑप्शन डी है विधेय। तो साथियों इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, विधेय, डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, भक्ति का अर्थ नहीं है, भक्ति का अर्थ नहीं है। ऑप्शन ए है सेवा, ऑप्शन बी है पूजा, ऑप्शन सी है श्रद्धा, ऑप्शन डी है कविता। तो भक्ति का अर्थ नहीं है साथियों, वो हो जाए डी, डी हो जाएगा करेक्ट, कविता, डी जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पानी का भी अर्थ देता है? पानी का अर्थ भी देता है। ऑप्शन ए है जंगल, ऑप्शन बी है वन, ऑप्शन सी है अरण्य, ऑप्शन डी है कानन। तो साथियों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा B number one, correct answer B हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है साथियों, निम्नलिखित शब्दों में से एक का अर्थ पतवार भी है। ऑप्शन ए है कानन, ऑप्शन बी है कर्ण, ऑप्शन सी है श्रुति, ऑप्शन डी है श्रव श्रवने श्रवनेत्रिय श्रवनेत्रिय। तो साथियों इसका जो करेक्ट आंसर आएगा बी नंबर कर्ण जो है वो करेक्ट आंसर आएगा, बी करेक्ट। नेक्स्ट है साथियों, निम्नलिखित में से एक शब्द अनेकार्थिक नहीं है। ऑप्शन ए है पत्र, ऑप्शन बी है मुद्रा, ऑप्शन सी है दंड, ऑप्शन डी है पुस्तक। क्या है, एक शब्द अनेकार्थिक नहीं है तो पुस्तक जो है डी नंबर करेक्ट हो जाएगा, पुस्तक डी करेक्ट। नौ है, नेक्स्ट क्वेश्चन है नौ, कौन सा शब्द अक्र, कौन सा शब्द अक्र का अनेकार्थी नहीं है? ऑप्शन ए है सूर्य, ऑप्शन बी है प्रकाश किरण, ऑप्शन सी है आंख का पेड़ा, ऑप्शन डी है ज्वाला। तो साथियों सी नंबर जो है वो करेक्ट हो जाएगा, आंख का पेड़ा, सी नंबर करेक्ट हो जाएगा, आंख का पेड़ साथियों सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द गो का अर्थ नहीं है? ऑप्शन ए है गाय, ऑप्शन बी है नदी, ऑप्शन सी है इंद्रिय, ऑप्शन डी है वायु। तो गो का अर्थ नहीं है तो डी हो जाएगा साथियों वायु, डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा शब्द अंबर का अनेकार्थी है? ऑप्शन ए है गगन, ऑप्शन बी है पृथ्वी, ऑप्शन सी है चंद्रमा, ऑप्शन डी है वायु। तो साथियों इसका ए जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, गगन एक करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, अनकार्थी, अनकार्थी शब्द का नाम निम्नलिखित में से एक है। ऑप्शन ए ए है रथ, ऑप्शन बी है पारा, ऑप्शन सी है हाथी, ऑप्शन डी है मोक्ष। तो एक है साथियों B number correct, C number correct हो जाएगा साथियों, आर हाथी, सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनेकार्थी शब्द अब्ज के गलत विकल्प का चयन कीजिए। ऑप्शन ए है शंख, ऑप्शन बी है चंद्रमा, ऑप्शन सी है मेघ, ऑप्शन डी है कपूर। तो गलत संगत का चयन करने बोला है साथियों, तो सी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा मेघ, सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, कौन सा शब्द पत्र शब्द का अनेकार्थी नहीं है? अनेकार्थी नहीं है साथियों, ऑप्शन ए है पत्ता, ऑप्शन बी है चिट्ठी, ऑप्शन सी है कागज, ऑप्शन डी है पुष्प। तो करेक्ट आंसर है साथियों सी नंबर कागज जो है वो है पत्र का शब्द अनेकार्थी नहीं है, सी नंबर करेक्ट है। नेक्स्ट है, अचल शब्द का अर्थ है, अर्थ है स्थिर और दूसरा अर्थ है, और दूसरा अर्थ क्या होगा साथियों? ऑप्शन ए है चलाय चलायमान, ऑप्शन बी है निश्चय निश्चल, ऑप्शन सी है अस्थिर, ऑप्शन डी है गतिमान। तो साथियों इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा निश्चल, इसका बी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, निम्नलिखित शब्दों में एक अनेकार्थी है। ऑप्शन ए है पत्र, ऑप्शन बी है मुद्रा, ऑप्शन सी है दंड, ऑप्शन डी है पुस्तक। तो एक अनेकार्थी शब्द है साथियों, तो इसका डी नंबर करेक्ट हो जाएगा, पुस्तक, डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द फल शब्द का अनेकार्थी शब्द है? ऑप्शन ए है परिमाण, ऑप्शन बी है हल्का, ऑप्शन सी है प्रभाव, ऑप्शन डी है रसयुक्त। तो ऑप्शन सी बी जो है साथियों करेक्ट हो जाएगा, हल्का बी करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, इनमें से अमृत शब्द का, अमृत शब्द को समानार्थी शब्द कौन सा है? अमृत शब्द है साथियों, उसमें समानार्थी शब्द कौन सा है? ऑप्शन ए है ब्रज है, ऑप्शन बी है तुनीर, ऑप्शन सी है पीयूष, ऑप्शन डी है वान, बान। तो साथियों सी नंबर पीयूष है, सी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है साथियों, निम्नलिखित शब्दों में से एक अनेकार्थी नहीं है। ऑप्शन ए है साथियों पत्र, ऑप्शन बी है मुद्रा, ऑप्शन सी है दंड, ऑप्शन डी है पुस्तक। तो साथियों अनेकार्थी नहीं है साथियों, डी पुस्तक हो जाएगा, डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, जीवन का एक अर्थ है, जिंदगी दूसरा है। साथियों इसका ऑप्शन है ए नंबर है पानी, ऑप्शन बी है जीने का ढंग, ऑप्शन नंबर सी है वायु, ऑप्शन डी है प्राणी। तो साथियों इसका जो करेक्ट आंसर है जीवन का एक अर्थ है, जिंदगी दूसरा। तो साथियों इसका करेक्ट आंसर पानी हो जाएगा, ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा शब्द द्विज का अनेकार्थी नहीं है? ऑप्शन ए है चंद्रमा, ऑप्शन बी है पक्षी, ऑप्शन सी है दांत, ऑप्शन सी है सिंह। तो साथियों ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा, सिंह वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो अनेकार्थी नहीं है, डी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधि के इन अनेकार्थी शब्द में एक गलत है, उसे चयनित कीजिए। एक गलत है इसमें चयनित करना है। तो ऑप्शन ए है ब्रह्मा, ऑप्शन बी है कानून, ऑप्शन सी है अवधि, ऑप्शन डी है पद्धति। तो कौन सा नहीं है साथियों? तो डी नंबर जो है वो करेक्ट हो जाएगा, पद्धति जो है डी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में एक वर का अनेकार्थी नहीं है, एक वर का अनेकार्थी नहीं है। ऑप्शन ए है श्रेष्ठ, ऑप्शन बी है वरदान, ऑप्शन सी है पति, ऑप्शन डी है सुवर्ग। अनेकार्थी नहीं है साथियों तो करेक्ट हो जाएगा डी नंबर सुवर्ण हो जाएगा, सुवर्ण डी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों, यह शब्द रस का अनेकार्थी शब्द नहीं है। ऑप्शन ए है रूस, ऑप्शन बी है स्वाद, ऑप्शन सी है पानी, ऑप्शन डी है पारा। तो रस का अनेकार्थी शब्द नहीं है साथियों, जो डी नंबर हो जाएगा पारा, डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से एक शब्द घन का अनेकार्थी शब्द नहीं है। ऑप्शन ए है बादल, ऑप्शन सी है घना, ऑप्शन ऑप्शन बी है घना, ऑप्शन सी है घनिष्ठ, ऑप्शन डी है हथौड़ा। तो ऑप्शन सी जो है वो साथियों करेक्ट आंसर हो जाएगा, घन का अनेकार्थी शब्द नहीं है तो सी नंबर जो है साथियों घनिष्ठ, सी नंबर करेक्ट आंसर है। ठीक है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, निम्नलिखित विकल्पों में से मत्सर मत्सर शब्द का अनेकार्थी रूप चुनिए। ऑप्शन ए है क्रोध, ऑप्शन बी है राग, ऑप्शन सी है द्वेष, ऑप्शन सी है ईश्वर। तो साथियों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी नंबर राग जो है वो करेक्ट आंसर बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है प्रतिष्ठा, जल, चमक किस शब्द के अनेकार्थी है साथियों? ऑप्शन ए है अग्नि, ऑप्शन बी है आकाश, ऑप्शन सी है मोती, ऑप्शन डी है पानी। तो किसका साथियों? जल, नमक किस शब्द का अनेकार्थी है? तो पानी का डी नंबर करेक्ट आंसर पानी हो जाएगा। नेक्स्ट है स्वर्ण, पृथ्वी, सूर्य किन शब्द के अनेकार्थी है साथियों? ऑप्शन ए है गोचर, ऑप्शन बी है गो, ऑप्शन सी है खेचर, ऑप्शन डी है सचराचर। तो साथ ही इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, गो बी करेक्ट है। नेक्स्ट है सर्प मेघ हरिण किस शब्द के अनेकार्थी है? ऑप्शन ए है सारंग, ऑप्शन बी है नारंग, ऑप्शन सी है सारंग, ऑप्शन डी है सडंग। साथियों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए नंबर सारंग हो जाएगा, ए जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट है साथियों पक्षी बाण, पक्षी बाण तारा किस शब्द के अनेकार्थी शब्द है? ऑप्शन ए है गति, ऑप्शन बी है मति, ऑप्शन सी है खग, ऑप्शन डी है खंड। तो साथियों इसका जो करेक्ट आंसर होगा पक्षी बाण तारा किस शब्द के अनेकार्थी शब्द है? सी करेक्ट है, खग जो है सी जो है वो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है निम्नलिखित विकल्पों में से ग्रह शब्द का अनेकार्थी है। ऑप्शन ए है कृपा, ऑप्शन बी है ग्रहण, ऑप्शन सी है राहु, ऑप्शन डी है उक्त सभी। तो ऑप्शन डी जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, उक्त सभी, डी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है घना भारी जटिल किस शब्द के अनेकार्थी शब्द है? ऑप्शन ए है गंभीर, ऑप्शन बी है गति, ऑप्शन सी है गांठ, ऑप्शन डी है गाढ़ा। तो इसका करेक्ट आंसर है ए नंबर साथियों गंभीर, ए नंबर करेक्ट है। नेक्स्ट है खर का अनेका, खर का अनेकार्थी शब्द है। ऑप्शन ए है दुष्ट, ऑप्शन बी है प्रखर, ऑप्शन सी है गधा, ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। तो खर का जो अनेकार्थी शब्द है साथियों डी नंबर है उपयुक्त, उक्त सभी, डी नंबर करेक्ट है। नेक्स्ट है साथियों खत शब्द का अनेकार्थी नहीं है। ऑप्शन ए है पत्र, बी है लिखाई, सी है लकीर और डी है बेकार। तो खत का जो अनेकार्थी शब्द नहीं है साथियों वो बेकार है, डी नंबर जो है वो करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट है क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों कहल, कहल दुख पाप किस शब्द के अनेकार्थी है साथियों? ऑप्शन ए है कलम, बी है कली, सी है खराब और डी है पायस। तो कहल दुख पाप किस शब्द के अनेकार्थी है साथियों? बी नंबर करेक्ट हो जाएगा, कली, बी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है साथियों अमृत केस और कलम, अमृत केस और कमल किस शब्द के अनेकार्थी है? ऑप्शन ए है कंस, ऑप्शन बी है कंज, ऑप्शन सी है कट, ऑप्शन डी है कोश। तो साथियों जो करेक्ट आंसर बी नंबर हो जाएगा, कंज जो है वो बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है अनुचर का अनेकार्थी नहीं है, अनुचर का अनेकार्थी नहीं है साथियों। ऑप्शन ए है दूत, ऑप्शन बी है गण, ऑप्शन सी है गुण, ऑप्शन डी है समूह। साथियों इसका करेक्ट आंसर सी नंबर हो जाएगा, गुण, सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है पपड़ी झुंड बादल किस शब्द के अनेकार्थी है साथियों? ऑप्शन ए है कच्छ, और कच्छ, ऑप्शन बी है ककुम, ऑप्शन सी है कैंची, ऑप्शन डी है कायद। तो साथियों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए नंबर कच्छ जो है ए नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों निम्नलिखित शब्दों में एक धात्री का, एक धात्री का अनेकार्थी नहीं है। ऑप्शन ए है आंवला, ऑप्शन बी है धाय, ऑप्शन सी है माता, ऑप्शन डी है न्याय। तो साथियों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी नंबर न्याय, डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है स्वर्ग का अनेकार्थी है, स्वर्ग का अनेकार्थी शब्द क्या है साथियों?
ऑप्शन ए है नाक, ऑप्शन बी है अन्न, ऑप्शन सी है ईश्वर, ऑप्शन डी है शरीर। तो शरीर इसका जो करेक्ट आंसर है स्वर्ग, स्वर्ग का साथियों अनेकार्थी वो ए नंबर नाक हो जाएगा correct answer A. Next question है, पतंग का अनेकार्थी नहीं है साथियों। ऑप्शन ए है सूर्य, ऑप्शन बी है पक्षी, ऑप्शन सी है पतिंगा, ऑप्शन डी है पात्र। तो साथियों पतंग का जो अनेकार्थी शब्द है साथियों वो हो जाएगा डी नंबर पात्र, डी जो है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है धन मूल्य रस, धन्य मूल्य रस्सी किस शब्द के अनेकार्थी है? ऑप्शन ए है दाय, ऑप्शन बी है दाम, सी है दास्ता, ऑप्शन डी है धात्री। तो साथियों करेक्ट आंसर हो जाएगा बी नंबर दाम जो है बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, पर्वत, तालाब, नागर मोथा किस शब्द के अनेकार्थी है? ऑप्शन ए है पयोधर, ऑप्शन बी है पर्चा, ऑप्शन सी है पता, ऑप्शन डी है पटरी। तो साथियों पर्वत, तालाब, नाग, नागर मोथा किस शब्द का अनेकार्थी है साथियों? तो पयोधर का ए नंबर करेक्ट है। नेक्स्ट है साथियों, सजावट का अनेकार्थी नहीं है, सजावट का अनेकार्थी शब्द नहीं है। ऑप्शन ए है वेशभूषा, ऑप्शन बी है नेपथ्य, ऑप्शन सी है ट्रस्ट, ऑप्शन डी है रंग का पिघला भाग। तो साथियों सी जो है वो करेक्ट हो जाएगा, trust C number correct answer है। नेक्स्ट है पटरी का अनेकार्थी है। ऑप्शन ए है रेलगाड़ी का लाइन, ऑप्शन बी है लिखने की तख्ती, ऑप्शन सी है ए और बी दोनों, ऑप्शन डी है भेद। तो पटरी का जो अनेकार्थी है साथियों सी नंबर करेक्ट हो जाएगा, ए और बी दोनों सी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों कि पात्र पत्र का अनेकार्थी है, पत्र का अनेकार्थी शब्द क्या है साथियों? ऑप्शन ए है जल, ऑप्शन बी है पत्ता, ऑप्शन सी है दशा, ऑप्शन डी है कमल। तो पत्र का अनेकार्थी है साथियों पत्ता, बी जो है वो करेक्ट रहेगा, पत्ता जो है बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है साथियों युक्ति व्यवस्था, युक्ति व्यवस्था तरीका किस शब्द के अनेकार्थी है? किस शब्द का साथियों? ए नंबर है वर्ण, बी है वन, सी है विधि और डी है विषम। तो किस प्रकार का है साथियों? सी जो है वो विधि हो जाएगा, सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है सूर्य का अनेकार्थी शब्द नहीं है। ऑप्शन ए है वीर, ऑप्शन डी है माया, ऑप्शन सी है सूर्य, डी नंबर है विष्णु। तो साथियों सूर्य का जो अनेकार्थी शब्द नहीं है साथियों वो हो जाएगा B number Maya, B correct answer है। ठीक है साथियों, तो ये अंतिम क्वेश्चन था 215 इसमें शब्द विचार में। ठीक है साथियों, तो शब्द विचार खत्म हो गया, जितना Objective रिलेटेड था आप लोग को करवा दिए। ठीक है, तो वीडियो अंत तक देखिए और पूरा पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा। ठीक है, तो मिलते हैं फिर अगला चैप्टर में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।